तो दोस्तों यार आ चुका है फिर से गूगल का एक नया अपडेट, तो आज उसी के बारे में जो है यार वो डिस्कस करते हैं, क्योंकि कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था सर ये जो अपडेट्स आए इसके बारे में बात करिए। तो यार आप देखो यार ये अपडेट अपडेट तो ना यार अब ये कोई बहुत ज़्यादा चौंकने वाली चीज़ है नहीं, हर एक दो महीने में कोई ना कोई अपडेट वगैरह आती रहती है और तो उससे अब क्या ही डरा जाए, ठीक है ना। तो चलो उस अपडेट के बारे में बात करते हैं, क्या कुछ जो है वो गूगल बाबा कह रहा है और क्या कुछ चांस है, कुछ हो रहा है या अभी जो अपडेट आई है उसमें website वगैरह में क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, जो मेरे ब्लॉग वगैरह चल रहे हैं उसमें मैं क्या नोटिस कर पा रहा हूँ, तो इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। तो अपडेट वगैरह कब आई थी ये आप स्क्रीन में देख सकते हो, ये खुला हुआ है भाई, यहाँ पे सारी अपडेट्स वगैरह का जो है ना वो भाई वो वही खाता रहता है। तो ये जो अपडेट है यार ये आई हुई है नवंबर 2024 में है, ठीक है ना। और कितने तारीख को आई है, 11 नवंबर 2024, ठीक है ना। अब इसको अपडेट को कंप्लीट होने में वही करीबन टू वीक्स के आसपास लगेंगे। अब थोड़ा सा डिटेल में अगर हम चलते हैं इस अपडेट के बारे में पढ़ने का ट्राई करते हैं, इसमें हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। और ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है release the November twenty twenty four core update, the roll out may take up to two weeks to complete, दो हफ्ते वही। और ये कोई नई चीज़ नहीं है यार, कोर अपडेट अब बहुत फ्रीक्वेंट आ रही है और ये अपडेट्स वगैरह आती ही रहेगी, जो समझ में आ रहा है पिछले एक दो सालों से हम लोग नोटिस करके देख रहे हैं ना। बाकी अगर इस चीज़ को जो है थोड़ा सा डिटेल में पढ़ा जाए तो यहाँ पर जो है वो हम क्लिक करते हैं और जो है इसको समझने का ट्राई करते हैं कि क्या कुछ जो है भाई यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, किस चीज़ के ऊपर है। मैंने कुछ पॉइंट नोटिस करे थे, उसके चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो सिंपल सा वही है कि यार वही गूगल बोल रहा है कि मैं थोड़ा सा आपको सार टाइप का जो है वो बताऊँगा कि भैया हर बार जो है वो गूगल यही कह रहा है कि भाई ये जो है फ्रीक्वेंट बेसिस पे अपडेट आती रहती है, साल में कई बार जो है वो हम अपडेट निकालते हैं। हाउ कोर अपडेट वर्क्स वो आप चाहो तो पढ़ सकते हो। Check if there's a traffic drop in search console, ठीक है ना। अब यार ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके ना अगर सार में आप पढ़ोगे जा करके तो गूगल ने इस बार खुद ये चीज़ बोली हुई है, जो कि मैं बहुत पहले से भी बोल रहा था कि यार जब भी कोई अपडेट आया करे ना तो एकदम से website में चेंजेस वेंजेस जो है वो मत करने लगा करो, थोड़ा सा वेट करा करो और ऑब्जर्व करा करो। और इवन कई सारे लोग जानते हो बहुत अलग अलग चीज़ें जो है वो रिकमेंड करते हैं, जैसे कि आप क्या करो जा करके ब्लॉग से पेजेस वगैरह को जो है वो डिलीट कर दो, फाइंड आउट करो जो कि यार आपको लगे कि यार वो जो है ना अनहेल्पफुल पेजेस हैं उन्हें डिलीट कर दो। तो ये तो चीज़ें कुछ कुछ है जो आप कर सकते हो, बट यहाँ पर देखो आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करें, confirm the core update has finished roll out. सबसे पहले क्या बोल रहा है वो, हेडिंग समझ कर क्या आ रहा है, देखो वो हिंट दे रहा है कि वो लोग ना अपडेट आई नहीं कि लोग website में चेंजेस करना शुरू कर देते हैं और वो ये मान लेते हैं कि कई बार जो है ना वो इस अपडेट से एकदम से हिट हो गई है। पहली बात तो वो गूगल भी कह रहा है कि यार अपडेट फिनिश होने का वेट करो। यहाँ देखो लिखो confirm that the core update has finish roll out, ठीक है। Compare the right dates, we recommend waiting at least a full week after a core update complete before analyzing your search in search console. मतलब एक हफ्ते जब कोर अपडेट ख़त्म हो जाए उसके बाद भी एक हफ्ता जो है ना, उसके बाद आप जो है वो ट्रैफिक एनालाइज करो और जो पुराना ट्रैफिक आ रहा था उसके हिसाब से जो है वो कंपेयर वम्पेयर वगैरह करके देखो। एकदम से जा करके नहीं कि अपडेट आई बिल्कुल से जो है वो होता नहीं है यार कि बिल्कुल पैनिक में आकर के इधर इधर उधर उधर चेंज करने लगे, क्योंकि क्या होता है अपडेट के टाइम पर होता क्या है कि कई बार ट्रैफिक डाउन होता है, अप होता है अपने आप। आपको लगेगा कि यार आपने क्या करा कि यार कोई पर्टिकुलर पोस्ट या कोई पर्टिकुलर पेज डिलीट कर दिया और आपका ट्रैफिक बूस्ट दिख रहा है, बट कई बार उससे जो है वो फर्क पड़ ही नहीं रहा होता है, क्योंकि वो फ्लक्चुएशन हो रही होती है, तो वो आप सारा क्रेडिट दे देते हो उस चीज़ को कि हाँ यार ये मैंने चीज़ करी थी, इस वजह से मेरा ट्रैफिक जो है वो बूस्ट हो गया या डाउन हो गया, उस चीज़ को देते हो। बट भाई सिंपल सा वेट करो, हो सकता है ऑटोमेटिकली चीज़ें हो रही हो। और इवन जब अपडेट खत्म हो जाए उसके बाद भी एक हफ्ते तक वेट करने के लिए यहाँ पर जो है गूगल ऑफिशियली कह रहा है, ठीक है ना। फिर यहीं पे सिंपल सी चीज़ है, after a week try comparing the week with a week before, मतलब जो करंट वीक चल रहा हो उससे पहले वाले वीक में जो है वो कंपेयर वगैरह आप कर सकते हो। The core update started roll out this way you will be able to better pinpoint what exactly has change, ठीक है। मतलब कॉन्सेप्ट मोटा मोटा यही है कि कोर अपडेट आए जब चल रही हो उसके बीच में ब्लॉग में कोई भी चेंजेस मत करो, उसके एक हफ्ते बाद तक भी जो है वो कुछ भी चेंजेस मत करो कोई, क्योंकि यार लोगों के क्या है, लोग ना यहाँ पर तो वीडियो बनाना स्टार्ट कर देंगे, ट्रैफिक कैसे रिकवर करे, ये कर देना, यहाँ पे ये चेंज कर देना, ये पोस्ट हटा देना, वो कर देना, बट हो सकता है उस ये चेंजेस करने के चक्कर में आप अपने ब्लॉग को सही करने की बजाय और ज़्यादा ख़राब कर दो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जो है वो ध्यान रखना है। Review your top pages and queries. अब जब आपकी वेबसाइट या ब्लॉग हिट हो जाता है तो उस समय क्या करना है, जो ब्लॉग आपके रैंक कर रहे थे, ठीक है ना, जिस क्वेरी पे रैंक कर रहे थे उसको जो है मेनली आपको एनालाइज करना है। Access how they they were ranking before, कैसे वो पहले रैंक कर रहे थे और कैसे वो जो है वो अभी रैंक कर रहे हैं ड्रॉप होने के बाद। स्मॉल ड्रॉप इन पोजीशन, अब ये क्या होता है, कई बार आपका ब्लॉग जो है वो दूसरी पोजीशन पे रैंक कर रहा होता है, फिर क्या होता है वो चौथी पोजीशन पे रैंक करने लगता है। तो यहाँ पर सिंपल सा लिखा हुआ है, there is no need to take drastic action, मतलब आपका जो ये पोजीशन चेंज हो गया ना कि मान लो फॉर फॉर एग्जांपल के लिए फर्स्ट पोजीशन पर रैंक करा था उसे थर्ड पर आ गया, तो उसके लिए ये मत करो कि नहीं भाई दुनिया भर की उसमें जो है वो चीज़ें आप करने लग जाओ। कई बार क्या होता है गूगल भी यार पोजीशन चेक चेंज करके देखता है, नीचे वाले ब्लॉग को जो है वो प्रायोरिटी देता है। बट देखो क्या होता है यार, ये एक जेन्युइन सी चीज़ है यार कि पहली पोजीशन पे जो है वो तगड़े लेवल का ट्रैफिक आ रहा होता है सेवेंटी एट्टी परसेंट के आसपास, और जैसे ही जो है ना दूसरे तीसरे नंबर पे चीज़ चली जाती है ना तो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है। तो अब हाथ पे हाथ रख करके तो बैठा जा नहीं सकता है, बट यहाँ पे गूगल यही कह रहा है कि आप उसमें जो है ना ऐसा में क्या है ना कि आप ना करो, चेंजेस वगैरह मत करो, क्योंकि वो हमने जानबूझ करके करा हुआ है, कहने का तो कुछ ऐसे ही मतलब बैठ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़, in fact we recommend avoiding making changes to content that already performing well. मतलब अगर आपका ब्लॉग पहली पोजीशन पर रैंक कर रहा था और वो दूसरी या चौथी पोजीशन पर आ गया, ठीक है, तो गूगल कह रहा है कि भाई आपका ब्लॉग सही है, वो रैंक कर रहा था, ठीक है ना, तो उसमें ज़बरदस्ती के चेंजेस वगैरह मत करो। हो सकता है एक दो महीने बाद नई अपडेट आएगी तो आपका ब्लॉग फिर से ऊपर आ जाएगा, ठीक है। कहने का तो यही मतलब है कि उसमें छेड़खानी मत करो। वो या तो चेंजेस देख रहा होगा दूसरी वाली तीसरी वाली पोजीशन को कुछ टाइम के लिए ऊपर ला करके देख रहा होगा कि कैसा रिजल्ट मिल रहा है, क्या यूज़र सेटिस्फाई है या नहीं सेटिस्फाई है। और इवन अगर वो ओल्डर कंटेंट से ज़्यादा सेटिस्फाई होगा जब आपका पहली पोजीशन पे ब्लॉग रैंक कर रहा होगा तो भाई फिर से वो पोजीशन मिल जाएगी। यहाँ पर ये कहने का मतलब है गूगल का, जो मुझे समझ में आ रहा। लार्ज ड्रॉप इन पोजीशन, अगर पोजीशन के साथ ये चीज़ हो रही है कि तीसरी चौथी पोजीशन से वो सीधे ट्वेंटी नंबर पर जो है वो ट्वेंटी नाइन नंबर पर पहुँच जा रहा है, तो डू अ डीपर असेसमेंट, तब आपको जो है वो देखना है यार कि इतना हैवी लेवल पर जो है वो गूगल ने मेरी वेबसाइट या ब्लॉग को पीछे क्यों फेंक दिया, ठीक है ना। तो ये यार मोटा मोटा हमें ये समझने को मिल रहा है यहाँ पर गूगल ये तो चीज़ अच्छी चीज़ रिकमेंड कर रहा है कि यार आपको कितना सीरियस लेवल में चीज़ों को चेंज करना है, कहाँ पर पैनिक करना है, कहाँ पर पैनिक नहीं करना। अगर सिर्फ दो तीन पोजीशन ऊपर नीचे हो रही है तो उसमें तो वो खुद ही यहाँ पर आपको साफ साफ रिकमेंड कर रहा है कि भाई we recommend avoiding making changes to content that's already performing well, ठीक है ना। वो मना कर रहा है कि भाई एक दो पोजीशन ऊपर नीचे के लिए आप अपने कंटेंट पे चेंजेस वगैरह मत करो। Analyse, analyse different search type separately, ठीक है ना, ये आप देख सकते हो। अब यहाँ पे क्या है, accessing a large drop in position. अब जब आपकी पोजीशन पे मतलब कि बहुत ज़्यादा नीचे चली जाती है तो उस केस में क्या कर सकते हो, उस केस में take a look, take a close look at your site as a whole and try to objective, ठीक है। अब यहाँ पर भी किसने कुछ क्या दिया हुआ है, that are unaffiliated with your site, ठीक है। You might also ask other you trust that are unaffiliated with, भाई मतलब कि चीज़ें हटाना लगाना। Evaluate the pages that were most impacted, जो आपके ब्लॉग के पोजीशन मतलब दूसरे तीसरे नंबर पर रैंक कर रही हो, ठीक है, और वो सीधे ट्वेंटी थर्टी नंबर पर पहुंच गई, तो मेनली उनको फोकस करना है कि उसमें क्या कमी थी, उन, उनमें आप थोड़े बहुत चेंजेस वगैरह करके देखो। क्योंकि देखो अगर आपका दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे ब्लॉग रैंक कर रहा हो तो फिर सीधे ट्वेंटी नाइन नंबर पे रैंक करने लगा ना, तब तो भाई चेंजेस वगैरह करके देखने पड़ेंगे, ठीक है ना। बाकी वो अगर थोड़ा बहुत ड्रॉप आ रहा है तो उसके लिए जो है वो चेंजेस वगैरह नहीं करने हैं, ठीक है। एग्जाम्पल इसमें अगर दिया है, there may be other pages on the web that are doing a better job for helping the searcher. उनका कहने का मतलब ये है कि अगर आपका चौथे नंबर से गूगल ने उनतीस नंबर पर भेज दिया तो कुछ और जो लोगों ने ब्लॉग बना रखा होगा, जो कॉम्पिटिटर की वेबसाइट होगी, उनकी क्वेरीज जो है वो यूज़र को ज़्यादा सेटिस्फाई कर रही होगी, इसलिए जो है आपका ब्लॉग पीछे कर दिया गया और पीछे वालों को जो है वो आगे ला, ला के यहाँ पर जो है वो जगह दी गई है। Things to keep in mind making changes, जब चेंज कर रहे हो तो क्या क्या ध्यान रखना है, avoid doing quick fix changes, इसके बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली कि भैया अपडेट के टाइम पे जो है एकदम से चेंजेस ना करने लगो। Like removing some pages element because you heard it was bad for SEO, समझ गए। ये यहाँ पर सीधा सीधा इंडिकेशन दे रहा है कि हियर्ड मतलब कहाँ से, यूट्यूब यूट्यूब से कहीं से सुन लिया, कहीं ब्लॉग में पढ़ लिया कि नहीं भैया ये जो है इस चीज़ को हटाओगे, ऐसा करोगे, यहाँ पर चेंजेस करोगे, इस एलिमेंट में चेंजेस करोगे, तो आपका रैंकिंग जो है वो फिर से बूस्ट हो जाएगा। तो गूगल कह रहा है भाई इस सब मिथ से दूर रहो, ऐसा करने की जो है वो आपको ज़रूरत नहीं है। Consider how you can improve your content in meaningful ways. For example it could be that rewriting और restructuring your content makes it easier for your audience to read and navigate the page. मतलब वही है कि थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करो कंटेंट को, ठीक है। Deleting content is a last resort. आप वो भी देखो, यही जिसकी मैं बात कर रहा था ना कि लोग ना जाते हैं, कोई कोई सब डोमेन ही डिलीट मार देंगे, को, कोई कैटेगरी ही पूरी पूरी डिलीट मार देंगे। तो वो ये कह रहा है कि ये चीज़ जो है ना ये बहुत लास्ट ऑप्शन आपका होना चाहिए कि सब कुछ करके देख लिया तब भी यार जो है वो कहानी नहीं बन रही है, तब हम सोचेंगे कि यार नहीं यार ये जो हमारी वेबसाइट का कोई सेक्शन है ना यार ये बिल्कुल ही जो है अनहेल्पफुल है, हमने सिर्फ SEO ranking के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इसको जनरेट वगैरह कर दिया है, जो भी चीज़ें कर दी ना, तो उसको तब फिर हटाने के बारे में सोचो, ये गूगल रिकमेंड कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम उसके how how long does it take to see an effect in search result. अब इसमें देखो यही चीज़ है यार, इसको पढ़ोगे ना तो इस, इसमें लिखी यही चीज़ लिखी है, ये कभी कभी तो क्या है कि भाई आपको चेंजेस वगैरह जो है वो कुछ दिनों में दिख जाएंगे, और कभी कभी तो भैया लॉन्ग टर्म बेसिस में महीनों लग सकते हैं। अरे वही वाला सीन यार, समझो ना कि कोई इंसान कोमा में चला गया तो डॉक्टर क्या बोलता है, आपने मूवी में भी सुना होगा <laughs> मूवी में सुना होगा ना, कोई इंसान अगर कोमा में चला गया तो हो सकता है इसको एक घंटे में होश आ जाए, हो सकता है इसको जो है वो एक दिन लगे, हो सकता है एक महीना लगे, हो सकता है दस साल लगे। सेम यही बात यहाँ पर जो है वो डिप्लोमेटिक तरीके से करी जा रही है कि आपका जो, जो भी चेंजेस कर रहे हो, इतने सारे जो SEO में चेंजेस कर रहे हो, पेजेस डिलीट कर रहे हो, तो हो सकता है कि कुछ दिनों में इम्पैक्ट दिखने लगे, और हो सकता है भाई कि जो है वो आप महीनों वेट करते रहो, हो सकता है सालों वेट करते रहो, तो भी जो है वो इम्पैक्ट आए या नहीं है, क्योंकि आपको क्या पता है कि आप, आप अपनी नज़रों में या जो गाइडेंस आपको मिल रही है उसके हिसाब से आपको लगेगा आप सही कर रहे हो, बट गूगल की नज़रों में हो सकता है वो सही ना हो, ठीक है ना, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपका सही दूसरे का भी सही हो, ठीक है ना, आपका सही दूसरे का गलत भी हो सकता है। तो भाई यही कहानी है, कॉन्सेप्ट। तो ये थी यार गूगल की अपडेट जिसमें चीज़ें हैं, और इसमें कुछ अपडेट में ऐसा कुछ नहीं आया है कि वो आ, कि एक्सपायर डोमेन के ऊपर कुछ कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, ये सब कुछ नहीं है। सिर्फ एक नॉर्मल सी जो है गूगल की कोर अपडेट आई है जो कि यार आती रहती है साल में, और उसमें इसने ज़्यादातर देखा जाए जा करके तो उसने एक तरीके से एक गाइडेंस टाइप की आपको दी है कि यार अपडेट आते ही जो लोग नहीं हल्ला मच जाता हो, लोग वेबसाइट में खूब सारे वीडियोस वगैरह बन जाते हैं, ये चीज़ करके देखो, ऐसे ट्रैफिक रिकवर करो, ये इस तरीके से ट्रैफिक रिकवर हो सकता है, ये हो सकता है, ये पेजेस हटा दो, यहाँ से ये कर दो, ये वाला हेडर चेंज कर देना, ये फुटर चेंज कर देना, पूरी पूरी थीम ही चेंज कर देना, ये वाली थीम नहीं रैंक कर रही थी, ये वाली थीम रैंक कर रही, उसको लगा लेना। तो उन सब चीज़ों के ऊपर गूगल कर रहा है कि यार ये सब चीज़ें जो है वो करने की जो है वो ज़रूरत है नहीं, ठीक है। और बहुत ही एनालाइज करके जो चीज़ें हैं वो चेंजेस जो है वो अपने ब्लॉग पे करो, समझ गए। तो I hope आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिली होगी। मैंने गूगल के डॉक्यूमेंट से ही जो उसने लिखा ऑफिशियली उसको थोड़ा सा लेते हुए कुछ अपने पॉइंट एडिशन करते हुए आपको जो है समझाने का ट्राई करा। बाकी थी यार ये अपडेट, अब अपडेट से डरना है नहीं क्योंकि अपडेट तो हर महीने का खेल जो है वो हो गया, ठीक है ना। अब जो होगा वो देखा जाएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।